करनाल के थाना घरौंडा की पुलिस टीम द्वारा ठगी की वारदातों को अंजाम देने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपितों की शिनाख्त आरोपी अमित निवासी गांव बापोली व कलीराम निवासी गांव छारी के रूप में हुई है। आपको बता दें कि पुलिस जांच में खुलासा हुआ है कि आरोपी अमित द्वारा जिला करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला, जींद, रोहतक व पंजाब में अलग अलग ठगी की 16 वारदातों को अंजाम दिया गया है। आरोपी के पास अपनी एक एसयूवी गाड़ी और गाड़ी का दरवाजा खोलने व बंद करने के लिए कुछ रुपयों पर हमेशा अपने साथ 2-3 लड़के रखता है, ताकि देखने वालों को एक रईस आदमी प्रतीत हो। जांच में ये भी खुलासा हुआ है कि आरोपी अमित द्वारा ठगी की वारदातों को कभी आरटीओ ऑफिसर बनकर तो कभी वकील बनकर, कभी एसपी का रीडर बनकर तो कभी ड्रग्स इंस्पेक्टर, सरपंच या किसी एसएचओ का भाई बनकर अंजाम दिया गया था। बता दें कि एसआई चंदन थाना घरौंडा की अध्यक्षता में सहयोगी टीम द्वारा मुख्य आरोपी अमित निवासी गांव बपोली को गांव बरसत करनाल के एरिया से काबू किया गया है। इस बिना पर आरोपी कलीराम को गिरफ्तार किया गया। आरोपी अमित द्वारा जिला करनाल में ठगी की 2 वारदातों को अंजाम दिया गया था। बताते चले कि आरोपी अमित द्वारा कुरुक्षेत्र में 6 वारदात, अंबाला में 1, रोहतक में 1, जींद में 1, यमुनानगर में 4 व पटियाला पंजाब में ठगी की 1 वारदात को अंजाम दिया जा चुका है। इनमें से कई वारदातों में आरोपी गिरफ्तार भी हो चुका है। वह जेल से जमानत पर बाहर है। आरोपी के कब्जे से घरौंडा की वारदात में ठगे गए रूटावेटर, वारदात में इस्तेमाल गाड़ी एसयूवी बरामद की गई है।
तो थाना घरौंडा के अंदर एक पवन कुमार पुत्र श्री राम किशन वासी फुलक द्वारा कंप्लेंट प्राप्त हुई थी कि अब आरोपी अमित उर्फ मित्ता ईसम सिंह वासी बापोली हल्का रादौर यमुनानगर का रहने वाला है, अपने एक साथी प्रवीण कुमार के साथ घरौंडा उनकी दुकान पर आया और एक रोडावेटर का 1,22,000 में सौदा किया और सौदा करने के बाद उनको खेत में लिया कि आपको जो है ना पेमेंट फूसगढ़ रोड पे वहाँ हमारा मकान है, वहाँ आप इसको छोड़ दोगे तो हम वहीं आपको पेमेंट कर देंगे और आप अपने किसी जानकार के हाथ इसको वहाँ पे भिजवा दो। जिसमें पवन कुमार मुदई मुकदमा ने अपने किसी जानकार को एक हाथ, ये होते हैं ना छोटा हाथी, इसके अंदर रोडावेटर को लोड करके उनके साथ साथ फूसगढ़ के लिए रवाना कर दिया, जिस पर इन्होंने आरोपी अमित है जो और इसका साथी था, इन्होंने उसको रोडावेटर को नूर महल के होटल के पास खाली जगह में उतरवा कर उसको एक फर्जी चेक जो किसी प्रवीण कुमार के नाम का था उसके अंदर अकाउंट के अंदर अकाउंट नंबर जो होता है उसके अंदर और चेक की जो डिजिट होती है उसके अंदर पेन से डिजिट चेंज करके और प्रवीण कुमार के हस्ताक्षर करके उनको 1,21,000 का चेक दे दिया। जब वो बैंक के अंदर जाते हैं तो बैंक वाले बोलते हैं कि भाई ये तो चेक नहीं लगेगा इसका, क्योंकि इसमें छेड़छाड़ की हुई है। जब उन्होंने ये कंप्लेंट की, जब हमने इसके पीछे मुकदमा दर्ज किया जिसका FIR number 31 है, 406, 420, 120 बी में मुकदमा दर्ज करके हमने इसका अनुसंधान जारी किया और इनकी कॉल डिटेल लेकर इनका पीछा करते हुए बरसत गांव के पास से इनकी गाड़ी थी ये महिंद्रा की, उसमें हमने इनको काबू किया। वहाँ पे मुखबरी के हमारे पास आई कि भाई ऐसे ऐसे ये 3 साथी हैं और गाड़ी वहाँ से आ रही है और ये अब भी 2-3 दिन से घरौंडा के अंदर सक्रिय हैं 420 करने के लिए किसी के साथ। और जो ये अमित है ये मास्टरमाइंड है, ये इसके 3-4 साथी और भी हैं। इनके ये क्या काम करते हैं, कभी किसी SP का रीडर बन जाते हैं, कभी कोई ड्रग्स इंस्पेक्टर बन जाते हैं, कभी RTO बन जाते हैं, कभी किसी ज्वेलर के पास जाकर इंस्पेक्टर नकली बन जाते हैं। इन्होंने हमारे यहाँ सिटी थाने के एरिया से भी 2 सोने की अंगूठी किसी ज्वेलर से वहाँ से उठा के और नकली अंगूठियाँ रख के भी इन्होंने हेराफेरी की है। वहाँ भी इनके खिलाफ FIR number ये सिटी थाने की है हमारे पास 53 नंबर FIR है, हाँ 753 है 1/12/20 की।
753 2020, 753 2020। टोटल कितने मामले दर्ज हैं इनके खिलाफ?
अभी इनके खिलाफ जो FIR lodge हैं वो हमारे संज्ञान में 15 आई हैं, जिनमें रादौर की भी हैं, अंबाला की भी हैं, पटियाला की भी हैं, जींद की भी हैं, कुरुक्षेत्र की भी हैं और हमारे करनाल की भी।
बरामदगी क्या हुई इनके?
अभी इनसे हमने जो है मुकदमे में रोटावेटर हमने बरामद कर लिया है और जो चेकबुक थी वो जो प्रवीण नाम के लड़के की थी वो इन्होंने फर्जी तरीके से कोरियर वाले से उस प्रवीण का भाई बन के हासिल की थी। उसमें से 2-3 चेक इन्होंने यूज किए, एक हमारी वारदात में यूज किया और बाकी 1-2 और वारदात में यूज किया। और जो चेकबुक थी जो इसका साथी था कलीराम, उसने जब अमित को हमने अरेस्ट कर लिया और उसको पता चला कि भाई अमित अरेस्ट हो चुका है और वो पुलिस उसकी साथियों को पकड़ने के लिए दबिश डाल रही है, उसने उस चेकबुक को जला दिया, जिसकी एवज में हमने उसके मुकदमे में 201 को और ईजाद किया है।
आज क्या किया जा रहा है?
आज सर हमने इनको <clears throat> 3 दिन के पुलिस रिमांड पे ले रखा था, उनके दौरान ही हमने इनसे सारी बरामदगी की है। इसको लेके सहारनपुर, रादौर और यूपी के कई जगह पे इसके साथियों को पकड़ने के लिए दबिश डाली थी और हमने इसके साथी को कलीराम को हरड़ फतेहपुर जिला शामली से काबू करके उनसे गहनता से पूछताछ की और सारी सच्चाई सामने आने पर उसको गिरफ्तार किया। और आज पुलिस रिमांड खत्म होने पर इनको जो मान्य अदालत में पेश किया गया था, जो अब 14 दिन के जुडिशियल के लिए करनाल जेल के बंद करने के आर्डर हो।
एक बार फोन बंद कर लीजिए। और भी साथी हैं इनके? और भी?
हाँ, इनके और भी साथी हैं, लेकिन हमारे मुकदमे की जो वारदात में इसका साथी था उसको हम अरेस्ट कर चुके।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।